नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. वृषभ राशि, शुक्र का महापरिवर्तन हो रहा है। शुक्रदेव 21 नवंबर को धनु राशि में प्रवेश कर रहे हैं वृश्चिक राशि से निकलकर, और यहाँ पर 15 दिसंबर तक बने रहेंगे। शुक्र जो जीवन में भौतिक सुखों के कारक हैं, आपके जीवन में सुख देने वाले शुक्र जब आपके आठवें भाव यानी धनु राशि में आएंगे तब आपके लिए थोड़ी सी अच्छी और थोड़ी सी बुरी समाचार लेकर आएंगे। वैसे इस समय आपको हम पहले अच्छी चीज़ें बताएंगे। यदि आप विवाहित हैं तो आपके ससुराल वालों के साथ आपका अच्छा बॉन्डिंग बनेगा। अगर आप नए नए शादी हुई है आपकी या फिर आप बंधने वाले हैं तो विवाह के बंधन में, तो ऐसे में आप दोनों के बीच बहुत प्रेम बढ़ेगा। और इस समय अगर आप जॉब करते हैं तो आपके ऑफिस में आपकी तारीफ भी होगी, हो सकता है आपको प्रमोशन भी मिल जाए। दूसरी तरफ अगर आप व्यवसायी हैं तो इस समय आपको धन लाभ भी होगा, लेकिन ये नहीं है कि छप्पर फाड़ होगा, पर फिर भी होंगे। शुक्र आपके राशि के स्वामी हैं, इसलिए इस समय मन में थोड़े से आपको लगेगा अच्छा पहने, थोड़े से भौतिक सुख मिले, एकदम रईसी से रहें, इस टाइप की चीज़ें आएंगी और यकीनन आप पूरी भी कर पाएंगे। आपका धन आता रहेगा, धन के मामलों में कहीं कोई दिक्कत नहीं होती दिख रही है। और आपके जीवन में जिस चीज़ की आपकी कामना है, अपनी गाड़ी की, अपना घर की, वो भी पूरी हो पाएगी अगर आप चाहें तो। लेकिन बिना मतलब के पैसे मत खर्च कीजिए, क्योंकि अनावश्यक खर्च भी हो रहा है, तो पैसों का जो खर्च है सोच समझ कर कीजिएगा। और हो सकता है इस समय कोई पैसा आपका कहीं फंसा हुआ है तो वो भी वापस आपको मिल जाए। लेकिन चूंकि आठवें भाव में शुक्रदेव जा रहे हैं तो आपको अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा, क्योंकि स्वास्थ्य पर इसका इफेक्ट रहने वाला है। तो इसलिए अगर आपको पहले से कोई शारीरिक परेशानी है तो ध्यान दें, और यदि इस समय आप स्वस्थ भी हैं तो भी ज़रा संभल के रहें। सबसे अच्छी बात क्या होगी, अगर आप अविवाहित हैं, सिंगल हैं, तो आपका प्रेम आपके जीवन में आ सकता है, क्योंकि आपका आकर्षण इस समय बढ़ा रहेगा। सामने वाले आपकी बातों से, आपके आ, बात करने के तरीके ही नहीं, सिर्फ आपका व्यक्तित्व से अच्छे खासे प्रभावित होंगे और आप इस समय सब कुछ आसानी से मिलेगा, पर सिर्फ स्वास्थ्य पे इफेक्ट है तो ज़रा ध्यान दीजिएगा। अब बात करें अगर जो विद्यार्थी हैं उनके लिए, उनके लिए भी ये समय उत्तम है। आप अच्छा पहनेंगे, मस्ती में रहेंगे, पर स्वास्थ्य का ध्यान रखना है। और उपाय, उपाय के तौर पर पूरे महीने ज़्यादा कुछ नहीं, कनक धारा स्तोत्र का पाठ करें और शुक्रवार के दिन खट्टी चीज़ें ना खाएं। हर हर महादेव, फिर मिलेंगे, धन्यवाद।